नमस्का इन्बी न्यूस देख रहे हैं यहाँ पर मैं हूँ आपके साथ मस्कार। बिले जानकारी के मताबिक संयुक्त अरब अमिरात से लूठे एक बावन साल की शक्स की कोरोना रिपोर्ट पुजिटिव आई है। उसका सैंपल जिनोम सिक्वेंसिंग जांच के लिए इंस्टिटूट ओफ लाइफ साइंसे फुवनिश्वर भेचा गया है। वहीं स्वास्त वेफाग को बुद्वार को जांच वे रिपोर्ट मिली है जिसमें कोविड-19 के ओमिक्रोन वेरियंट की पुश्टिक हुई है। करोना बढ़ रहा है कुछ सहरों में बढ़ा है जिसमें रायगाड है रायपूर है लेकिन यह है कि जो ओमिक्रान है उसकी टेस्टिंग का हमारा सेंटर दिया गया है वो उडिसा है और उडिसा में सेंपल बहुत सारे पहुंच गया है तो जाम की सिती है और कुछ सेंपल के रिपोर्ट आए लेकिन ओमिक्रान होगा फिर उसकी साथ से भी ट्रीट्मेंट होगी लेकिन ऐसे घबराए और सारी बियोस्ता राजी सरकार के और से की गई है जितने भी लोग आटी पीसी आर में पाजिटीव है जा रहे हैं मध्यप्रदेश के मुखे मंतरी शिवरास सिंग चोहान ने प्रभान मंतरी नरेंदर मोदी की दिरखायू और रक्षा के लिए फुपाल के गुफा मंदर में महामरित्यूंचे जाप किया है सियम शिवरास सिंग चोहान ने आज वपहर एक बजे वगुफा मंदर पहुंचे बिजपे प्रदेश अधियक्ष बिडिशर्मा ने उजएन के महाकाली शुवर जोतरलिंग मंदर में प्रभान मंतरी की दिरखायू के लिए जाप किया इसके साथ ही ऑंकारेश्वर जोतरलिंग मंदर में प्रभा जाप किया इन दोर के खज़राना गनेश मंदर और ररनजीत हनुमान मंदर में प्रभान मं वी प्रभान मंतरी के पनजाब दोरे के समय शुरक्षब आज पूरे देश में और मध्ध प्रदेश में भी जंता के मन में रोस भी है गुस्ता भी है चिंता भी है लोग अचम्भित है भारत के प्रधान मंत्री जी की जिंदगी के साथ कल खिलवार किया गया उनकी सुरक्षा को जान भूच कर खत्रे में डाला गया मैं तो हैरत में हूँ आश्चेरी चकित हूँ मैं भी 15 साल से मुख मंत्री हूँ जब कॉंग्रेस की सरकार थी और तत्काली प्रधान मंत्री आते थे तो हर पल की चिंता हम करते थे कल जिन परिस्थितियों में उनको फ्लाई ओवर पर रहना पड़ा भगवान की किरपा है कि वो सुरक्षित है पूरा देश चिंतित है मैं मैडम स्रीमती सौनिया गांधी और राहुल गांधी जी से कहना चाहता हूँ कि राईनितिक मदवेद ऐसा नहीं होता कि विद्वेस की अगनी में आप जल उठो और कांग्रेस सासित राज में प्रधान मंत्री जी के साथ ये ब्योहर हो कि डीजीपी साथ नहीं सीयस साथ नहीं संगी ढाचे को आपने तार-तार कर दिया धज्जियां उड़ा दी उसकी और जानवूज कि ये खूनी खेल खेला हम भगवान से प्रार्ता करते हैं और उनको धन्यवाद देते हैं कि प्रधान मंत्री जी सुरक्षित है वो दीरगायू हो लगातार देश का नेत्रत्व करें दुनिया को दिसा दिखाएं और आज हम ये भी प्रार्ता कर रहे हैं पूरे मध्ध देश में अलग-अलग मंद्रों में महा मिर्तुंजे जाप हो रहा है प्रधान मंत्री जी की सफ्थ जीवन के लिए काम ना कर रहे हैं लोग और हम ये प्रार्ता भी कर रहे हैं कि कांग्रेस की अध्यक स्रीमती सौनिया गांधी जी और राहुल गांधी जी को सद बुद्धी दें कि वो ऐसी हरकत ना करें जो देश की सुरक्षा के लिए संकट बन जाए प्रधान मंत्री प्रधान मंत्री है खिलवार उनकी जिंद्गी के साथ तो हुआ है देश की सुरक्षा के साथ भी हुआ है सरकार पूरे तरीके से जाग रुख है लोग कोरोना बंबन कर ना खुमी मास्क अनिवारे रूप से इसका पालन करें और शालिक दूरी काफी पालन करें हम और सक्ती से मास्क नहीं पहनने वालों पर जुर्माना बढ़ाने पर विचार कर रही है इनके लिए ओपन जेल भी बनाई जाएगी इस पर भी विचार किया जा रहा है सरकार के पास लोगडाउन या बाजार बंद करने का कोई फी प्रस्ताव विचारात हीन नहीं है आपका पता दे कि मद्यप्रदेश में पिछले 24 खंटे में कोरोना की 1033 ने की सामने आए हैं 2033 प्रकण कोरोना के नए आए हैं जबकि ठीक होकर अपने घरों की और गंतव्य की और सकुसल जाने वाले 102 लोग हैं मद्यप्रदेश में अब एक्टिव केस 2475 संपूर्ण प्रदेश में हैं संक्रमण दर बरतमान में 1.47 प्रदेश की है जबकि रिकबरी दर 98.65 है कल संपूर्ण प्रदेश में जो सेंपल लिए गए वो 70,298 सेंपल लिए गए है लोकडाउन करने का बजार बंद करने का कोई भी प्रिष्ताव ग्रहबवाग पर बिचारा धीन नहीं है इसलिए कोई भ्रम फैलाता है आप सबसे भी प्रात्ना है उस भ्रम को आप भी क्रपा करके दूर करें लेकिन हम करोना मास्क ना लगाने पर और सक्ती और जुर्माना बढ़ाने पर भी बिचार कर रहे हैं खुली जेल के बारे में भी बिचार कर रहे हैं कि लोग कोरोना बंबन के नगुमें तीसरी लहर रोकने के लिए पूरी तरह से संकल्पित हैं मुख्यमंत्री जी अचा भीड कम थी तो जाने देते ना प्रशान मंत्री जी को क्यों रोका यह इस बात का जवाब है घटना के 16 घंटे बीच जाने के बाद भी कांग्रेस के अध्यक्ष नवजोस सिंग सिद्धू जी का कोई भी अभी तक एक बयान नहीं आया ट्वीट नहीं आया माननी पूरू मुख्यमंत्री अम्रिद्दर सिंगी इनके पाकिस्तान से कनेक्शन बता चुके हैं मंद्रप्रदेश के इंदोर संभाग के विभीर जलो में आज प्रथान मंत्री नरेंदर मोदी की कुशलता के लिए महा मृत्यूंजय जाप किया गया इंदोर की बात करें तो यहां पि राजवाडा और रणजीत हानुमार मंद्र में ये जाप किया गया इस दोरान इंदोर से विभायक आकाश विजय वर्गया के नित्रित्व में प्रथान मंत्री नरेंदर मोदी की दिर्खाईयू के लिए कोविड प्रोटोकोल के साथ महा मृत्यूंजय मंत्र का सामूहिक जाप रजवाडा सित अहिल्या प्रतिमा पर करवाया गया आपको पता दे कि पंजाब के दोरे पर प्यम मोदी की सुरक्षा में हुई चूख के बाद से ही बीज़पी के नेता मंत्री कारेकरता और सदस से परिशान है और उनके दिर्खाईयू की काम ना कर रही है देखिए कल एक ऐसी घटना हुई है जो पूरे देश के लिए बेहद चिंता जनक है हमारे प्रधान मंत्री जो ना की सिर्फ इस देश के बलकि पूरे विश्व के सबसे लोक्प्रिये नेता हैं उन्होंने अपने आपको सिद्ध किया है अपने कार्य के दम पर ऐसे लोक्प्रिये प्रधान मंत्री जी की सुरक्षा में पंजाब में चूप हुई है हम सब जानते हैं पंजाब में अभी नवजोत सींग सिद्धु जी की तूती बोलती है कॉंग्रेस की सरकार है और अभी हाली में राहुल गांधी जी से उनकी नहीं-नहीं मित्रता हुई है तो उनकी तूलती और उनके पाकिस्तान के प्रदान मंतरी इंब्रान खान जी से बहुत अच्छे संबंद है यह हम सब जानते हैं कई बार वह मंचों से उनकी तारीफ कर चुके हैं फोटो वीडियो हम लोग कई बार उनके मित्रता के देख चुके हैं ऐसे व्यक्ति के राज्य में जब प्रदान मंत्री जी गए और पाकिस्तान की बॉर्डर के मात्र 10 किलोमिटर दूर प्रदान मंत्री जी थे तब उनकी सुरक्षा में चूख हुई उनके काफी लेके सामने लोगों को बेजा गया वहाँ पर जो लोग थे लोकल लोग थे जो मोदी जी को दिल से चाहते थे उन्होंने बताया कि चौराएं चौराएं पर लाउट स्पीकर लगा करके लोगों को एकत्रित किया गया तो यह घटना बेहद चिंता जनक है मुख्यमंत्री च ले रहा है जगे जगे आप सोशल मीडिया में देखें पर देखें इसके विरोध में लोग उतर रहे हैं क्योंकि प्रदान मंत्री जी सर्वमान नेता हैं और उनकी सुरक्षा में चूख मात्र 10 किलो मितर की दूरी पे बॉर्डर से एक बहुत प्रदान मंत्री के सुरक्ष में हुई चूख के बाद महाकाल मंदर में प्रदेश अध्यक्ष बिड़ी शर्मा महम रित्युन जजाप उन्हों नहीं किया प्याम मोदी की लंबी आयू की कामना करते हुई यह अनुस्ठान हुआ आपको बता दें कि प्रदान मंत्री नरिंदर मोदी की सुरक्ष में खूई चूख के बाद पूरे देश में मोदी की लंबी आयू की कामना को लेकर पूजन अर्चन बिजेपी पदाधिकारी और कारेकरताउं त्वारा किया चा रहा है जहां आज उजयन के महाकाल मंदिर में बिजेपी प्रदेश अध्यक्ष बिडिश शर्मा उच्चिशिक्षा मंत्री मोहन यादव ने महामरितुन जज़ाप किया और बाबा महाकाल से प्रफान मंत्री मोदी की लंबी आयू की कामना की बलकि मैं कहता हूं कि योजना बद्ध तरीके से कॉंग्रेस के नेत्रत्तों के इसारे पर इस प्रकार से एक सडेंत रचा गया लेकिन बाबा महाकाल की भारत के लोगपरी प्रफान मंत्री दुनिया के सरबादिन यत्ता मानी नरेंद मोदी जी के उपर बाबा महाकाल का आशिरबाद है आज हम सब लोग उनकी दीरगाई के लिए और उनका जीवन एससी बने वो 130 करोड जनता के लोगपरी नेता तो हैं 130 करोड जनता का मानी प्रधान मंत्री आदर्णी मोदी जी के साथ जो आशिरबाद इस देश की जनता का मानी प्रधान मंत्री को है बाबा महाकाल से आज हम प्रातना करने आए हैं और महामर्तिंजो के जाप के साथ हमारे महाकाल मंदर के प्रमुक पुजारी आदर्णी गंशाम पुजारी जी के साथ हमारे सभी पंडित यहां पर बड़ी संख्या में आज महामर्तुंजों के जाप के साथ भारती जंता पार्टी के कार्यकरता हमारे कैमिनेट के मंतरी महौन यादब जी महिला मुर्चे के हमारी पदादिकारी सभी भारती जंता पार्टी के कार्यकरता आज बाबा महाकाल से ये आशिरवाद लेने के लिए के हमारे प्रधान मंतरी यस्वसी बने और देश के अंदर 130 करोड जंता की सेवा और ताकत से कर सकें इस प्रकार के सडेंतरों से मानि प्रधान मंत्री जी को बावा महकाल बचा करके उनको अश्री बात मांगने के लिए आजम लोगाओं में आदिवासी किसानों की खेत में दो पहाडियों को जोड़कर दक्षिन वन विफाग के द्वारा बांध बनाया जा रहा है जुसमें दस आदिवासी किसान की जमीन इस बांध में जा रही है आदिवासी किसान बांध को लेकर परिशान नतरा रही है आपको बता दें कि माकडी व्लोक अंतरगत आने वाले ग्राम विजोली में वन विभाग द्वारा बांध बनाने के लिए जमीन अधिगरहन की बात सामने आते ही ग्रामिणों ने विरूद करना शुरू कर दिया ग्रामिण ने इसकी शिकायत के लिए जिला कार्याले पहुँच अधिकारियों से बांध ना बनाने की अपिल फी की तो उदल दायले आमी कमा हुँचे आँ उताले कमाते कमाते बोले यह हुँचे बे 2015 अपक पराणे मीरली से उत्रा मध्यपरदेश के बाला घर्च में कोरोना संक्रामन की दूसरी लेहर समाप तुख्षुने के बाद एक बर फिर से उर्देश में कोरोना और नए वेरियंट के केस सामने आने शुरूप हुए हैं जुसे देखते हुए अब कोरोना की तीस्वी लहर आने की आशनका जताई जा रही है जिससे बचाव के लिए नगर में दवाईयों का छड़काव करना युद उस्तर पर साफ सफाई की व्यवस्ता किये जाने मच्छर भगाने के लिए फोग मश्रीन चलाने ही सहीत कोरोना संक्रामन को रोकने के लिए व्यापक इंतजाम किये जाने की मांग को लेकर बुदवार को जिला कॉंग्रेस कमिटी और ब्रोडगीज रेल संघर्श समीती के संयोग तत्तमासान में नगरपाली का और कलेक्टोर कार्याले में एग्यापन सोंपा गया कि अग्रदेश कमिटी ने जिस तरह के निर्देश दिये हैं जिसमें की जो कोविड महामारी को लेकर जो तीसरी लहर की जो संभावना बताई जा रही हैं और हम यह देख रहे हैं कि कोविड को देखते वे प्रशासन को और विशेशकर नगरपाली का को जिस तरह से एत्या जातन कदम उठाने चाहिए वे कदम नहीं उठा रहे हैं ना ही दवाईयों का छड़का हो रहा है ना ही किसी प्रकार की कोई युद्धिस्तर पर सफाई विवस्ता की की जा रही है जबकि हम यह देख रहे हैं कि नगरपालिका के माद्यम से प्रशासन के माद्यम से मास्क क लेकर आम जनता के साथ जो चालानी कारवाई है वो तो की जा रही है लेकिन चालानी कारवाई से जो राशी प्रशासन को प्राप्त हो रही है या शासन प्रशासन के पास जो कोविड महामारी की रोक्ताम के लिए जो राशी आ रही है उसका सदुपयोग नहीं किया जा रहा ह जबकि प्रशासन को और विशेशकर नगरपाली का कोई अश्यक रूप से चाहिए कि पोविड महामारी को द्रश्टिकत रखते वे युद्ध इस्तर पर सफाई विवस्ता की जाए मलेरिया आईल का छड़काव किया जाए मच्छरों की रोक्थाम के लिए फाग मशीन का इस्तमाल करते वे इस पर रोक्थाम के उपाय किये जाए ये सारे एहतियातन उपाय नहीं होने से मद्यप्रदेश के मन्रुला खंड़ चुकित्सा अधिकारी दिनेश कुमार ताकसांजे को जवलपुर लोकायुक तुने बीस हजार के रिश्वत लेते रंगे हाथ हो गिरफ्तार किया है सौथवी ने ताकसांडे को दी रिश्वत लेते लोकायुक्त की टीम ने रंगे हाथों उसे पक्डा जिसके बाद लोकायुक्त के द्वारा वरतमान में पूछताच करते हुए कारवाई जा रही है इन दोर में बूस्टर डोस के नाम पर ओनलाइन ठगी करने का मामला सामने आया है वहीं ठगी का मामला सामने आने के बाद COVID-19 महामारी के इलाच में उप्योग होने वाली दवाईयों की काला बाजारी और डुप्लिकेट दवाईयों पर शुकंजा कसने के लिए पुलिस कमिशनर ने सक्त कारवाही के आदेश दिये हैं गरसल दूसरी लहर में इंदोर पुलिस ने नकली रमडिसिवेर की काला बाजारी करने वालों के पर कारवाई करते हुए जेल की सलाखों के पीछे उने किया था जोसके बाद गुजरात से जुड़े हुए वहीं अब फिर से बूस्टर डोस को लेकर ओनलाइन ठगी का काम किय सब्सक्राइब करने के लिए ओटीपी की मांगी जा रही है हम ओटीपी जैसे ही भेजते हैं उसमें कई तरीके से ओटीपी की मांगी जा रही है के बातों को लेकर के तीके को लेकर यदी कोई या फिर उसमें भुस्टर डोस को लेकर के किसी ओटीपी की मांग करता है अब फॉरन समाझ जाएं कि यह अब्यक्ति एक ठग है और अपने ठगी काशिकार बनाने के लिए पुलिस और प्रशासन ने बेंड बाजूं के साथ एक जागरूकता रहली निकाली इस्रेली में SDRM, तहसेलदार, मुक्षोन अगरपाले का अधिकारी और पूरा पुलिस महकमा शामिल रहा कोरोना की तेस्वे लहर के प्रतीज जागरूकता के साथ ली नशा मुक्ति के खिलाब भी इस्रेली में लोगों को जागरूकिया गया आसकता है, एक तरह से कोवेट के थर्ड वेपी दस्तक उच किये, कैसे आना स्टार्ट हो गए है, तो पब्लिक को अवेर करने के लिए, हमारा मिली फोकस था कि सभी लोग अवेर हो, जो भी प्रोटोकॉल से कोवेट के, मास लगाना, सेनेटा तर यूज करना, सोसल डिसेंस इसके संबंद में हमने एक डीजे की रेली निकाली थी, और साथ ही आम जनता से अपील भी किये थे कि नशे से दूर रहें, नशे मुक्तिव अवेर करने के लिए ताकि शार सुरुचीत रहे हैं, और साथ ही सूथ खोनों के संबंद में भी लोगं को आगा किया गया, कोई उसमें एक स्लोगन में तयार किया है, उसके माधियम से हम लौड जिशकर के माधियम से लोगं को आवेर कर रहे हैं, साचीत कर रहे हैं, आगा कर रहे हैं, साथ ही उनसे अपील भी कर रहे हैं, कि नशेमक्ती को अविहान इसमें साथ दें, इसको इसे दूर हटें, सूथ खो करने लगता है तो जूर्मना भी कहा जाएगा जिसका प्राविजन होता है लेकिन हुवारा प्राइसस है कि लोग स्वेम स्के यस को समझें इसकी को समझें है इसलिक इनको एक दरह से उनको मोटिवेट करने के लिए इस तरह करकम किया जा रहा है यह लगता जारी रहेगा जब जब यह से इस सिती बनेगी कि लोग फिर लापरवा हो रहे हैं और इस पर दूब पुलिस प्रसाशन जिता अपनी तरह से जिता कोशिश करना चाहिए और इस लोगों के अंदर जबुकता आएगी लोग बाग देख रहे हैं किया पुलिस लोग मास्क बाट रहे हैं लोगों को तो इस चीछ से जागरूता है कि एक को यह भी निकाली है अभी कि नशा नहीं करना चाहिए तो नशा नहीं करने के लिए और मास्क को गराए लोग लगाने तो अच्छा है कोरोना कम फैलेगा मंस पहले भी निकाल चुके हैं काफी कुछ चीजे कर चुके उससे लोगबाग नहीं मानते हैं यह सकती करेंगे तब ही मद्यप्रदेश के मंद्रला जुले में मोती नाला थाना शेत्र अंद्रुगत एक मविश्यों से भारा ट्रक पकड़ा गया है वहीं ट्रक की सोचना विश् कर ट्रक को कब जे मेले लिया है कि अब कर चालक द्वारा मौलेशों को पूर्ता पुर्वक लिजान है कि सुचना की तद्री के तू ठाना परभारी मौमद है वरिश्ट अधिकानियों की नेद्रेश्ट्रेट हम्राइश्टा के गया थे जो पांदुता लाग के पास में ट्रक की तालक द्वारा कुछ मौमश्यों को कूर्ता प्रोक ले जाए जिने मद्प्रदेश के मनसोर में मोसम ने बुद्वार दोपहर अचानक करवक ली जुसके बाद रात को लगभग 11 बजे अचानक तेज पारिश शुरू हो गई बारिश से जहां एक तरफ ठंड़क बढ़ी खे तो वहीं मंडी में किसानों की प्यास की उपज भी भी गई है जो से किसानों के माथे पर चुंता की लखी रहा गई है किसानों का आरोप है कि मंडी प्रशासन की लापरवागी और अंदेखी की वच्छ से उनकी फसल भी गी है मंदसौर कुशी उपज मंडी के सचिव से जब इस बारे में बात की गई तो उन्होंने साफ सफाई देते हुए कहा कि हमने पहले की किसानों को समचाई शुदी थी कि मौसम विफाग की तरफ से बारिश का अलर्ट है बावजूद इसके किसानों ने पहले से ही कोई इंतजाम नहीं किये जो इसकी वज़े से उनकी फसल खराब हुई है कि विलोत कुमार बादरी के यह जो प्याज गिला हुआ है और दो दिन तक भाहर खड़े रहने बाद किसे दिन आपने अंदर गाला है क्या मांग करते हैं आप सिकाई परकाशाद कि एक तो टाइम से गेट भी नी कुलते माल उटता भी नहीं साम हो जाती उटते उटते उसके बाद चपरों में जगें नहीं है जहां चपरे हैं वहां परियों के माल के डेर लगे हुए तो खिसानों ने बहार डाले हैं त्याज सब बीग गए अब किसान के इतनी सुईदा लेका आएगा साथ में यह भी शिकायत कि इस उनको भाव भी भाव तो गीला हो गया त जब प्याज के लिए इस पेसल चैनी वाड़ी मंदी चल रहे हैं यहां पर अब थोड़ा सेड भावा है थोड़ा वहां की ब्यौस्था भी नियु वह कोई भी निखडा रहे तो भार वान के लिए कोई गाइडलाइन नियु एक टोकन सिस्टम निया बस जो लगे चार-च तूद्यार प्रणा मीजा बतार पीन कि छाय स्भिदाथ वंदम आप लो फंदमरों प्रणाशना नाने दोनी के ऐगज़ा ने जोलौ सस्वज़ा ड़िंधार मुदमा नहीं नहीं काम्पलेस ख्लाई बात करें प्रणार गया शिकार तीन देन में प्राद प्रणाय कंदर मत् पुलेटे में बस इतना ही तमाम एहम ख़वरों के लिए आप बने रहे एन बेन्यूस के साथ पुलेटे में बसकाइ